Welcome to Blue Moon Tarot. आज का टॉपिक है जिन्होंने आपको धोखा दिया है वो इंसान अभी किस हालत में है, जिन्होंने आपके साथ बीट्रे किया है वो इंसान अभी किस हालत में है। ओके, सो यही हम आज देखने वाले हैं। सो प्लीज़ पॉजिटिव रहें। तो आपको इस टाइम पर उस इंसान का नाम ना मन में थ्री टाइम सोचना है। एंड ये रीडिंग चैनल होने वाला है, टाइमलेस रीडिंग होने वाला है, तो आप इसे एकदम से किसी भी टाइम पर देख सकते हो। तो यहाँ पर देख लेते हैं एस ऑफ कप्स। ये इंसान ट्राई कर रहे हैं किसी और को प्रपोजल देने के लिए, मतलब कि हो सकता है ये इंसान थोड़ा सा फ्लर्टी किस्म के हैं, हो सकता है इनके अंदर कोई भी असर नहीं पड़ा है आप दोनों का ब्रेकअप का, या फिर आप इनके लाइफ से चले गए हो, इसकी वजह से इन्होंने आ, कोई भी दुख नहीं सहा है, मुझे दिख रही है। ये इंसान बहुत ही ज़्यादा उड़ रहे हैं इस टाइम पर। Seven of pentacles, definitely love life के साइड से बहुत ही ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं स्टेबल होने की। ये इंसान हो सकता है बहुत सारे लोगों को शादी का ऑफर भी दे रहे हैं एंड इसके साथ ही कमिटमेंट वाला बोल्ड ऑफर भी दे रहे हैं। um, कोशिश कर रहे हैं कि ये इंसान लाइफ में स्टेबल हो जाए, बट कुछ टाइम के लिए ये इंसान आपको भी याद कर लेते हैं क्योंकि आप इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा एक सवेरा की तरह थे, बट आप जाने के बाद इनके लाइफ में वैसा कोई भी इंसान एग्जिस्ट नहीं किया है जो उनका ख्याल रख सके, उनको प्यार कर सके। एंड यहाँ पर है नाइन ऑफ वंड्स। ये इंसान डेफिनेटली थोड़ा सा लड़ाई कर रहे हैं, थोड़ा सा प्रोटेक्टिंग एनर्जी में भी चले गए हैं, मुझे दिख रही हैं। आ, इनके घर वाले शायद ही जानते थे कि आप इनके साथ रिलेशनशिप में हो या फिर इनके दोस्त जानते थे, तो मुझे दिख रही हैं जो भी इंसान जानते थे पहले कि आप इनके साथ रिलेशनशिप में थे, तो वो लोग इनको गलत समझ रहे हैं एंड इसकी वजह से इनका सराउंडिंग्स थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो गया है। हम्म। वो लोग इनको बहुत ही ज़्यादा ना दूर ढकेल रहे हैं, वो लोग इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि इनको जैसा इंसान ये लोग समझते थे, उनके नियरेस्ट या फिर डियरेस्ट इंसान इनको जितना अच्छा समझते थे, तो आप दोनों के ब्रेकअप के बाद, आप दोनों के रिलेशनशिप को ख़त्म होने के बाद वो लोग इनको बहुत ज़्यादा गलत समझते हैं, बुरा समझते हैं। ओके, सो इस वजह से हो सकता है इनके सराउंडिंग्स में थोड़ा सा नेगेटिव एनर्जी चला आया है। एंड यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स। ये इंसान अपने करियर में स्टेबल होने की कोशिश कर रहे हैं, साथ में लव लाइफ के साइड से भी कोशिश कर रहे हैं स्टेबल होने की, बट करियर के साइड से भी कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा सा स्टेबल हुआ जाए। एंड इन्वेस्टमेंट करते हुए दिख रहे हैं करियर के साइड से। एंड यहाँ पर है नाइन ऑफ कप्स। इनके दिल में इतना सा भी दुख नहीं दिख रही है कि इन्होंने आपका दिल दुखाया है, इन्होंने आपके साथ सही नहीं किया है, इस बात का गम या फिर इस बात को लेकर ये इंसान एकदम से बॉदर नहीं है। अभी ये इंसान बहुत ही ज़्यादा खुश दिख रहे हैं मुझे। ओके, Two of wands. देखो ये जो खुशी है ये ना बाहर ये इंसान शो कर रहे हैं, अंदर से खुश नहीं है, अंदर से एक पश्चाताप या फिर कह सकते हो कि एक गिल्ट है इनके अंदर। जो भी ये अभी शो कर रहे हैं ये बाहर के इंसानों के लिए कि हाँ ये इंसान बहुत ही ज़्यादा खुश है ब्रेकअप करके या फिर आपको धोखा देकर, बट अंदर से बहुत ही ज़्यादा टूट चुके हैं। इनको ना इनका कर्मों का फल धीरे धीरे से मिलना स्टार्ट हो चुका है, मुझे दिख रही है। ये इंसान आइसोलेटेड हो गए हैं, इनके साइड से ना लोग हट रहे हैं, वो चाहे इनके फैमिली हो, वो चाहे इनके दोस्त हो, वो चाहे इनके नियरेस्ट कोई पर्सन हो, इनके साइड से लोग धीरे धीरे से हट रहे हैं। इनको गलत समझ कर या फिर इनको बुरा समझ कर लोग चले जा रहे हैं। एंड यहाँ पर है ten of cups. Okay, and जब भी ये इंसान अकेला हो जाते हैं, जब भी इनके सराउंडिंग्स में कोई नहीं रहता है, तब वो इंसान ना आपके बारे में सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। आप उनके साथ कितने अच्छे तरीके से पेश आते थे, आपका केयर, आपका लव इनको बहुत ज़्यादा याद आने लगता है, मुझे दिख रही है। तो डिवाइन इनको सज़ा देने से पहले इंसान ही दे रहे हैं, मुझे दिख रही है। ओके, नाइन ऑफ स्वर्ड्स, इनका जीना धीरे धीरे से दुश्वार हो रहा है। इनकी लाइफ में एक टाइम पर डेफिनेटली कोई आसपास नहीं होगा, ये इंसान बहुत ज़्यादा अकेला पड़ जाएंगे। इन, ये जो इंसान है अपनी गलती को धीरे धीरे से समझ पाएंगे। एंड साथ ही दिख रहे हैं ये जो सिचुएशन है ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है कुछ लोगों के लिए। ये इंसान बहुत ही ज़्यादा ना धीरे धीरे ब्रेक डाउन हो रहे हैं, धीरे धीरे अपने आम, कर्मों को फील कर रहे हैं कि इन्होंने क्या किया है आपके साथ, एंड अपनी गलती को सही करने के लिए कोशिश भी करना चाहेंगे शायद आने वाले टाइम में। आपके पास हो सकता है ये इंसान फिर से वापस आ जाए। फाइव ऑफ कप्स, डेफिनेटली इन्होंने क्या खोया है इस चीज़ का रियलाइजेशन इनको बहुत जल्द होने वाला है। ओके, इन्होंने बहुत ही ज़्यादा मस्ती मस्ती में बहुत सारे ऐसे काम भी कर दिए हैं जो हो सकता है इनको नहीं करना चाहिए था। जानबूझकर इन्होंने, मुझे दिख रही है, कुछ नहीं किया है, हो सकता है किसी के इन्फ्लुएंस के दौरान किया है या फिर किसी के बातों में आकर इन्होंने कोई गलत डिसीजन ले लिया है एंड इस चीज़ का ही, इस गलती का ही फल इनको भोगना पड़ रहा है। ओके, सो एक वेटिंग एनर्जी भी दिख रही है यहाँ पर। हो सकता है ये इंसान फिर से आपके लाइफ में वापस आने की कोशिश करे एंड इनको आप फिर से रिजेक्ट कर दो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स है। ये इंसान आने वाले टाइम में आपके सोशल मीडिया में हो सकता है ताक झाँक करे या फिर आ, कोई फेक अकाउंट से हो सकता है आपके ऊपर नज़र रखे, आप क्या कर रहे हो, आप कैसे हो, या फिर आप इनके बारे में सोच रहे हो कि नहीं, आ, या फिर डीपी आपका है कि नहीं सोशल मीडिया में, आपका इंस्टाग्राम में क्या रील्स आप बना रहे हो या फिर क्या स्टोरीज डाल रहे हो। तो ऐसे टाइप्स की चीज़ों के ऊपर ये ना आने वाले टाइम में नोटिस करने वाले हैं। आपको बहुत ज़्यादा फॉलो करने वाले हैं, वो चाहे किसी आ, आप दोनों के कॉमन फ्रेंड के द्वारा ही क्यों ना हो। तो धीरे धीरे से इनके अंदर रियलाइजेशन जन्म लेती हुई दिख रही है मुझे। एंड देख लेते हैं और थोड़ा सा डिटेल में। ओके, सो यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स। मुझे लगता है इन्होंने आपके साथ ब्रेकअप किया है मटेरियलिस्टिक चीज़ों की वजह से, मतलब कि हो सकता है आप एनफ पावरफुल नहीं थे मटेरियलिस्टिक साइड से, आप इनके दिल की ख्वाहिश को अच्छे से पूरा नहीं कर पा रहे थे, या फिर हो सकता है कि ये इंसान ग्राउंडेड या फिर सिक्योर्ड महसूस नहीं कर रहे थे मटेरियलिस्टिक साइड से। ओके, सो ऐसा एक सिचुएशन दिख रही है मुझे कि आप दोनों में से कोई एक इंसान हो सकता है करियर के साइड से स्टेबल नहीं थे, इस वजह से आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। आ, तो आ, ये जो चीज़ है हो सकता है आपको पता है या फिर नहीं पता है, I don't know, but दिख रही है मुझे। आ, ये भी हो सकता है कि इन्होंने इस बात के बारे में इजहार नहीं किया है, जिक्र नहीं किया है कभी। And five of wands, okay, आप दोनों के थॉट्स भी मैच नहीं करते थे, आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स होते थे या फिर बहुत ज़्यादा मिसमैच था, तो इस चीज़ को भी ये इंसान टॉलरेट नहीं कर पा रहे थे। इनको ऐसा लगता था कि आप बहुत ज़्यादा डोमिनेटेड पर्सन हो, आप चीज़ों को ईजिली मान नहीं पाते हो या फिर ईजिली एक्सेप्ट नहीं कर पाते हो, तो आप इनके साथ कैसे एडजस्ट करोगे पूरा लाइफ। तो इसके वजह से भी इन्होंने हो सकता है आपको धोखा दिया, आपके साथ ब्रेकअप कर लिया। ओके, इनको बहुत ज़्यादा इनसिक्योर वाला फीलिंग्स आ रहा था आपसे, तो इसके वजह से इन्होंने शायद आ, दो कदम पीछे ले लिए थे। एंड क्लैशेस uh, बहुत सारा होता था आप दोनों के बीच में, झगड़ा झमेला हमेशा हो सकता है लगा ही रहता था। हो सकता है uh, आप दोनों के रिलेशनशिप के स्टार्टिंग में uh, सब कुछ ठीक चल रहा था, बट uh, पाँच से तीन महीने के अंदर चीज़ें एकदम से बिगड़ गया है, बिगड़ गया था। एंड यहाँ पर है एस ऑफ वांड्स। देखो एक चांस यहाँ पर दिख रही है। ओके, बहुत ब्यूटीफुल तरीके से एक चांस बन रही है कुछ लोगों के लिए कि ये इंसान फिर से आपके लाइफ में एग्जिस्ट करेंगे, आपको फिर से इनकी तरफ से कोई ऑफर मिलेगा एंड आप दोनों का पैचअप हो सकता है। बहुत ही कम लोगों के लिए दिख रही है एंड मैक्सिमम दिख रही है, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। ओके, अगर आप एक्सेप्ट करते हो तो ये पैचअप हो जाएगा, अगर आप नहीं करते हो तो कभी नहीं होगा। ओके, सो एक पॉसिबिलिटी बनती हुई दिख रही है मुझे। सो यस, यही आपका रीडिंग है। So thank you guys, thanks for watching and तक रीडिंग को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।